नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS. एक बार फिर से महाराष्ट्र की राजनीति में सियासत तेज हो चुकी है, जहां एक तरफ बीते कुछ महीनों पहले ही शिवसेना के प्रमुख uddhav thackeray संग बगावत की 40 विधायकों ने और अब भारतीय जनता पार्टी के समर्थन से महाराष्ट्र में अपनी सरकार चला रहे हैं मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis इस वक्त तमाम बड़े फैसले ले रहे हैं और ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर अब महाराष्ट्र की सियासत में कई बड़े बदलाव भी देखने को मिल रहे हैं। इस वक्त शिंदे और फडणवीस की सरकार के नेतृत्व में कुछ फैसले ऐसे भी लिए गए हैं, कुछ परियोजनाएं जो महाराष्ट्र के हाथों में थीं अब वह परियोजनाएं दूसरे राज्यों के हाथों में जा चुकी हैं और उसी के चलते सियासत तेज हो चुकी है। vendanta foxconn project के चलते यहाँ पर सियासत काफी तेज हो गई और एक बार फिर से यहाँ पर शिवसेना के विधायक युवा नेता aditya thackeray निशाने पर आ चुके हैं। aditya thackeray ने हाल ही में बुधवार के दिन हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम सवाल खड़े कर दिए वेदांता फॉक्सकॉन परियोजना को लेकर और अब aditya thackeray को जवाब दिया है यहां पर विपक्ष ने। दरअसल आपको बता दें कि हाल ही में शिंदे और फडणवीस सरकार की वजह से vendanta foxconn project राज्य से बाहर चला गया, गुजरात को ये प्रोजेक्ट सौंपा जा चुका है। aditya thackeray ने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को चुनौती दी थी कि तथ्यों को सामने लाने के लिए सार्वजनिक चर्चा होनी चाहिए और उनके इस चैलेंज के बाद बीजेपी के नेता atul bhatkhalakar ने उन्हें चुनौती दे दी है। उन्होंने सोशल मीडिया पर ट्वीट किया है और लिखा है, क्या aditya thackeray को लगता है कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे उनकी तरह खाली और बेकार हैं? इस तरह से उन्होंने अपनी बात रखी और उन्होंने आगे कहा कि अगर वे चर्चा करना चाहते भी हैं तो पूर्व मुख्यमंत्री बिना काम के घर बैठे हैं, उन्हें उनसे चर्चा करनी चाहिए। इस तरह से देखा जाए तो नेता अतुल ने अपनी बात रखी है। यहाँ पर aditya thackeray को उन्होंने चुनौती दे दी है। मालूम हो कि मंगलवार को aditya thackeray ने महाराष्ट्र औद्योगिक विकास निगम के तत्कालीन सीईओ द्वारा भेजे गए पत्रों को जारी किया, दावा किया वेदांता फॉक्सकॉन परियोजना अगर सूचना और छूट का अधिकार प्राप्त करती है तो महाराष्ट्र में आ जाती और राज्य में परियोजना विकास के संबंध में सम, समझौता ज्ञापन। इस तरीके से यहां पर aditya thackeray ने अपनी बात रखी। लेकिन फिलहाल देखा जाए तो यहां पर शिंदे और फडणवीस सरकार पर वह निशाना साधते हुए देखे जा रहे हैं, लेकिन अब aditya thackeray को यहां पर बेहद बड़ी चुनौती भी मिल चुकी है। देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार यहां पर एकनाथ शिंदे किस तरीके से जवाब देंगे और यहां पर एकनाथ शिंदे क्या वाकई में बड़ी-बड़ी परियोजनाओं को अब अपने राज्य तक रख पाएंगे, क्योंकि पीएम नरेंद्र मोदी से जब उनकी बात हुई थी फोन पर तब उन्होंने कहा था कि आगे आने वाले वक्त में जो भी बड़े-बड़े प्रोजेक्ट आएंगे वह महाराष्ट्र को मिलेंगे, लेकिन ऐसा होते हुए देखा नहीं गया क्योंकि वेदांता फॉक्सकॉन परियोजना के बाद कई ऐसी परियोजनाएं हैं जो महाराष्ट्र के हाथों से निकल चुकी हैं। देखना दिलचस्प होगा कि यहाँ पर एकनाथ शिंदे जो निशाने पर बने हुए हैं और सुप्रीम कोर्ट में जिस तरीके से 16 विधायकों की अयोग्यता पर जो मामला चल रहा है, वहीं चुनाव चिन्ह को लेकर भी जंग छिड़ी हुई है कि आखिरकार एकनाथ शिंदे की यह सरकार लंबे वक्त तक राज्य में चल पाएगी या फिर नहीं। इस पर आपकी क्या कुछ राय है ये आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।